बच्चे होने के बाद मेरे शरीर में इन्फेक्शन फैल गया था और पूरे शरीर में मतलब मतलब इन्फेक्शन फैल चुका था, जहर फैल चुका था। तो बस मैं रो रही हूँ और डॉक्टर बोल रहे हैं कि इनको सरकारी अस्पताल रेफर कर दो। पूरी हरी नीली पड़ गई थी, मुझे मुझे खुद लग रहा था कि मैं बिल्कुल नहीं बचूंगी। पर संत रामपाल जी महाराज मतलब मेरे पिता खुद कहाँ हरियाणा में हैं और अचानक मैं याद कर रही हूँ उनको कि गुरुजी आ जाओ, गुरुजी आ जाओ, हे संत रामपाल जी महाराज आ जाओ, मेरे पिता आ जाओ, क्योंकि मैं आखिरी समय आपको देख सकूं, क्योंकि आपकी दी सांस है, मैं मर जाऊं तो मतलब कोई वो नहीं रहेगा, आपकी दी सांसें हैं, एक बार आप मुझे दर्शन दे जाओ परमात्मा। गुरुजी लेबर रूम का गेट लगा था, अपने आप गेट खुला, गुरुजी आए, संत रामपाल जी महाराज आए, उन्होंने मुंह पे हाथ रखा, सर पे हाथ रखा और अचानक मेरे सर से मतलब एकदम उल्टी हुई और उल्टी के बाद अपने आप जो पॉइजन था वो पूरा निकल गया। मतलब ये एक चमत्कार है, डॉक्टर तक से रेफर करने लगे थे जो सरकारी अस्पताल में। ये केवल संत रामपाल जी महाराज एक पिता अपने बच्चे के लिए कर सकता है, अन्यथा कोई संसार में नहीं है जो मतलब मरे हुए को जिंदा कर दे। ये संत रामपाल जी महाराज ही कर सकते हैं। संत रामपाल जी महाराज के पास गए और वहां पे मैं बोला हमने संत रामपाल जी महाराज से कि डॉक्टर बोल रहे हैं कि ये सातवां महीना लग गया और बच्चा अपंग या मानसिक रूप से बीमार रहेगा। तो संत रामपाल जी महाराज ने बोला कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बच्चा अच्छा होगा, ठीक होगा। तो हमें संत रामपाल जी महाराज हमारे पिता परमेश्वर पर विश्वास था और जब मेरी डिलीवरी हुई तो बच्चा बिल्कुल स्वस्थ हुआ।
बहन जी नमस्कार, क्या नाम है जी आपका,
सर साहेब। राखी शर्मा,
कहाँ से आए आप?
जिला नरसिंह जिला नरसिंहपुर, तहसील गाडरवारा, ग्राम जवारा, एमपी।
अच्छा, आप ये बताइए, आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कब ली?
संत रामपाल जी महाराज से दीक्षा मैंने ली है 28 अप्रैल 2013।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
ब्रह्मा विष्णु महेश की भक्ति करते थे, खासकर लक्ष्मी जी को मानती थी मैं।
इसके अलावा किसी साधु संत से भी नाम दीक्षा ले रखी थी?
नहीं, नहीं ली थी मैंने।
अच्छा, आप एक बात बताइए, आप एमपी में रहते हैं, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ली आपने?
सर, मैंने अपने पति के कहने पे संत रामपाल जी महाराज से नामदान लिया था।
आप संत रामपाल जी महाराज के satlok ashram barwala में पहुँचे, आपको कैसा लगा, क्या व्यवस्था थी वहाँ पर, कैसा आपको अनुभव हुआ संत रामपाल जी महाराज के आश्रम में जब आप पहुँचे?
जैसे हम गए तो मतलब सतलोक आश्रम नाम है उसका, वैसे ही सतलोक जैसा हमको लगा। वहाँ छुआछूत नहीं मानते थे किसी भी तरह से, मतलब जाति समाज मतलब वो कुछ नहीं, सब एक एक साथ रहते थे। सभी लोगों के लिए एक मतलब एक साथ खाना खाना, एक साथ रहना। ये नहीं है कि मतलब ये बड़ा आदमी है तो मतलब उसके लिए कुछ वीआईपी चीज़ है, ये कुछ भी नहीं।
अच्छा, आप ये बात बताइए कि आपके पति क्यों चाहते थे कि संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लें?
क्योंकि मैं मतलब मेरा तो दिया परमात्मा का जीवन, संत रामपाल जी महाराज का दिया जीवन है। और मेरे पति मतलब सब जगह मुझे बता चुके थे, डॉक्टर मुझे भूत प्रेत बाधा भी थी, डॉक्टर इलाज भी उन्होंने मतलब पूरा करवा लिया था। उन्हें मतलब कहीं आ, मतलब विश्वास नहीं था, पर उन मतलब उन उनके लिए ये था कि एक सच्चा ज्ञान क्या होता है, उन्हें वो चीज़ की प्रेरित थी, वो सब चीज़ें हताश होके गए थे और उन्हें विश्वास था कि मैं संत रामपाल जी महाराज जी के पास जाके बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी, उनको पूरा विश्वास था।
आपके पति ने आपको सब जगह दिखा लिया था, साधु संतों से भी वो मिल चुके थे, उसके बाद भी आपको आराम नहीं मिला। उसके बाद आपको वो संत रामपाल जी महाराज के आश्रम में लेके जाते हैं, आपको नाम दीक्षा दिलाते हैं और वो खुद भी नाम दीक्षा लेते हैं। क्या उसके बाद आपने जो बताया कि आपको भूत प्रेत की बाधा थी, आपको और भी जो बीमारियां थी, क्या वो ठीक हुई?
बिल्कुल ठीक हो गई, लौट के वो चीज़ मतलब शरीर में है ही नहीं, वो तकलीफ नहीं है। संत रामपाल जी महाराज से नामदान लेने के बाद वो चीज़ तो हमारे शरीर में है ही नहीं, मतलब बिल्कुल मतलब उनका दिया जीवन है, उन्हीं की दी सांसें हैं और संत रामपाल जी ही की दी सांसें हैं, बिल्कुल।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आपको क्या बीमारियां थी?
मुझे थायराइड था, जो मैं बताती हूँ, मैं रिपोर्ट लेकर आई हूँ, एक मिनट में बताती हूँ।
कहाँ पे दिखाया था?
मैंने नागपुर में दिखाया था और भोपाल में दिखाया था। तो ये मैं नागपुर की रिपोर्ट जो रखी हूँ, जो पाँच रहना चाहिए, ये आप देख सकते हैं ये रिपोर्ट, वो ये, जो पाँच रहना चाहिए वो साढ़े पच्चीस था। डॉक्टर ने कहा था कि आपको मतलब टैबलेट खानी पड़ेगी और चार जो हार्मोन्स के तरीके से रहता है, ये हार्मोन्स आपके चार साल में नॉर्मल आ पाएंगे, वो चार हफ्ते में नॉर्मल आ गए थे। संत रामपाल जी महाराज जी ये सब चीज़ कर सकते हैं और अन्यथा डॉक्टर ये सब चीज़ें और कोई नहीं कर सकता।
जब आपने डॉक्टर को दिखाया, ये रिपोर्ट आपको पता चली, डॉक्टरों का क्या कहना था कि आपको जो ये प्रॉब्लम है वो किस बारे में है और क्या आपको प्रॉब्लम हो सकती है, किस तरह से इसका इलाज होगा, क्या डॉक्टर ने आपको बताया?
डॉक्टर ने बोला कि आपको चार साल में आराम लगेगा, क्योंकि जो चीज़ पाँच रहनी चाहिए वो साढ़े पच्चीस हो चुकी थी और इस चीज़ में अगर आपको प्रेगनेंसी होती है तो वो भी नहीं हो सकती है। पर संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने के बाद मुझे प्रेगनेंसी हुई और प्रेगनेंसी के मतलब वैसे नॉर्मल आ गया था। प्रेगनेंसी के समय शायद ये परमात्मा का प्रमाण देने के लिए प्रेगनेंसी के समय मेरा थायराइड बढ़ गया था, पर उसके बाद आ, मतलब थायराइड में बोलते हैं कि पूरे समय की डिलीवरी नहीं होगी और बच्चा होगा तो अपंग होगा या फिर मानसिक रूप से वो होगा। तो फिर हम संत रामपाल जी महाराज के पास गए और वहाँ पे मैं बोला हमने संत रामपाल जी महाराज से कि डॉक्टर बोल रहे हैं कि ये सातवां महीना लग गया और बच्चा अपंग या मानसिक रूप से बीमार रहेगा। तो संत रामपाल जी महाराज ने बोला कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बच्चा अच्छा होगा, ठीक होगा। तो हमें संत रामपाल जी महाराज हमारे पिता परमेश्वर पर विश्वास था और जब मेरी डिलीवरी हुई तो बच्चा बिल्कुल स्वस्थ हुआ। और उसके बाद थोड़ा सा मैं आपको बताती हूँ, उसके बाद बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई थी। बच्चे होने के बाद मेरे शरीर में इन्फेक्शन फैल गया था और पूरे शरीर में मतलब मतलब इन्फेक्शन फैल चुका था, जहर फैल चुका था। और फिर मैं डिलीवरी रूम में लेटी हुई थी, मैंने परमात्मा को याद करा, गुरुजी आ जाओ। मतलब जब दिक्कत परेशानी होती है तो एक अपने पिता को याद करा जाता है जन्म देने वाले। पर मेरे लिए तो मेरे मतलब बंदी छोड़ संत रामपाल जी महाराज है, क्योंकि मैं तो मर चुकी थी, उन्हीं की दी सांस से हैं। तो बस मैं रो रही हूँ और डॉक्टर बोल रहे हैं कि उनको सरकारी अस्पताल रेफर कर दो। पूरी हरी नीली पड़ गई थी, मुझे मुझे खुद लग रहा था कि मैं बिल्कुल नहीं बचूंगी। पर संत रामपाल जी महाराज मतलब मेरे पिता खुद कहाँ हरियाणा में हैं और अचानक मैं याद कर रही हूँ उनको कि गुरुजी आ जाओ, गुरुजी आ जाओ, हे संत रामपाल जी महाराज आ जाओ, मेरे पिता आ जाओ, कि मैं आखिरी समय आपको देख सकूं, क्योंकि आपकी दी सांस है, मैं मर जाऊं तो मतलब कोई वो नहीं रहेगा, आपकी दी सांसें हैं, एक बार आप मुझे दर्शन दे जाओ परमात्मा। गुरुजी लेबर रूम का गेट लगा था, अपने आप गेट खुला, गुरुजी आए, संत रामपाल जी महाराज आए, उन्होंने मुंह पे हाथ रखा, सर पे हाथ रखा और अचानक मेरे सर से मतलब एकदम उल्टी हुई और उल्टी के बाद अपने आप जो पॉइजन था वो पूरा निकल गया। मतलब ये एक चमत्कार है, डॉक्टर तक से रेफर करने लगे थे जो सरकारी अस्पताल में। ये केवल संत रामपाल जी महाराज एक पिता अपने बच्चे के लिए कर सकता है, अन्यथा कोई संसार में नहीं है जो मतलब मरे हुए को जिंदा कर दे। ये संत रामपाल जी महाराज ही कर सकते हैं।
कौन से हॉस्पिटल में थे उस टाइम पे आप?
जिला नरसिंहपुर के अग्रवाल हॉस्पिटल में थे हम।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको और क्या लाभ मिला?
जैसे कि मैंने आपको बताया, डिलीवरी के समय मुझे इन्फेक्शन हुआ था और मतलब पूरे शरीर में पॉइजन फैल गया था, उससे मतलब मुझे नया जीवन दान मिला। और थायराइड था, जो बच्चा अपंग बताया था वो बच्चा हुआ, बिल्कुल ठीक है, मानसिक रूप से भी ठीक है, शारीरिक रूप से भी ठीक है। और मैं आपको एक लाभ, और मैं बहुत बड़ी बाधा थी मुझे वो मतलब वो अब लौट के मेरे शरीर में नहीं, संत रामपाल जी गुरु जी की कृपा से। और मैं आपको एक लाभ और बताना चाहती हूँ कि जो मुझे हुआ है, एक बार क्या हुआ कि मैं चूड़ी की कवर्ड में चूड़ियाँ रखी हुई थी, जैसे ये चूड़ी कवर्ड है मेरा, और बस ये ऐसा सांप फन करा हुआ सांप बैठा हुआ था, और बस सांप के पास से मैंने चूड़ी उठाई, सांप ने फन करा पर मुझे काट नहीं पाया। संत रामपाल जी महाराज ने मुझे हर तरीके से मतलब हर जगह मुझे बचाया। और मेरे मेरे बच्चे को सफ़ेद दाग थे, बड़े बच्चे को दस ग्यारह दस साल का है वो, उसे भी सफ़ेद दाग हो चुके थे, तो आज वो बिल्कुल पूरा ठीक है। समा सब लोग बोलते थे कि ये कभी ठीक नहीं होगा, इसका और ज़्यादा फैल जाएगा और शायद इसका कहीं इलाज नहीं है, पर संत रामपाल जी महाराज ने उसको ठीक करा। और मेरे हस्बैंड को सोराइसिस है, उसमें भी उनको काफ़ी आराम है।
भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को संदेश देना चाहते हैं कि आजकल ये झूठे गुरुओं के चक्कर में ना पड़े। संत रामपाल जी महाराज सच्चा ज्ञान देने आए, प्रमाणित ज्ञान है।
आपने कहा कि झूठे गुरुओं के चक्कर में ना पड़े। अब हजारों की संख्या में जब धर्मगुरु हैं तो लोग कैसे पहचानें कि कौन झूठा है और कौन सच्चा?
तो वो तो आजकल पढ़ा लिखा समाज है, प्रमाण मतलब गुरुजी तो गीता जी रामायण जी में से प्रमाण बता रहे हैं। सच्चे गुरु क्या पहचान है, गीता जी में बताया है कि
आपने सच्चे गुरु की पहचान के बारे में बताया, अगर आपसे पूछा जाए कि सच्चे गुरु की क्या पहचान है तो आप क्या बताना चाहेंगी?
सच्चे गुरु की तो मतलब सबसे बड़ा प्रमाण है हमारे गुरु जी कि आज तक मतलब कोई जितने भी गुरु हैं तो उन्होंने मतलब कभी प्रमाणित ज्ञान नहीं बताया। कोई ब्रह्मा विष्णु महेश की तो कभी कोई किसी की भक्ति बता रहे हैं, मतलब जो प्रमाणित ज्ञान है और उल्टे वृक्ष को सीधा का बताए, सच्चे गुरु की वही पहचान है, गीता जी में बताया गया है। और सच्चा गुरु वो है जो कि मतलब शिष्य को सही राह पिलाए। जैसे कि हमारे गुरु जी हैं तो वो उन्होंने उनके नियम हैं, हर जो गुरुजी लोग रहते हैं उनके नियम नहीं रहते हैं। आज संसार जुड़ जाए भैया, पर मतलब गुरुजी से क्या नियम की वजह से भी इंसान जैसे पैर पड़ना पढ़ाना इस वजह से ये सब और गुरु लोग इन्हें मना नहीं करवाते, तो उनके नियम हैं। जैसे कि आज ये समाज को मैं ये संदेश देना चाहती हूँ कि आज आपके भी बच्चे हैं छोटे छोटे, आज गुरुजी के ये नियम में नशा छीना नहीं है, तो आज ये छोटे बच्चे जो नशा छीएंगे नहीं तो वो करेंगे क्या, है ना। तो मतलब ये है कि गुरुजी और दहेज लेना देना ये सब बंद करवाया आज, मतलब ये सरकार नहीं करवा पा रही। नशे का सामान आज भी बिक रहा है, पर संत रामपाल जी महाराज के जो भगत हैं वो मतलब ना नशा का सामान खरीदते हैं ना ही, और सबसे बड़े आज जो अपना बच्चा जनरेशन है तो वो जब नशा का सामान जो लेगी नहीं, खरीदेगी, छुएगी नहीं तो वो करेगी क्या, है ना।
आपसे एक अंतिम प्रश्न पूछना चाहेंगे कि जिस संत से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारी शारीरिक समस्याओं से निजात मिली है और आप बता रही हैं कि संत रामपाल जी महाराज समाज को नशे से बहुत दूर कर रहे हैं और दहेज प्रथा से समाज को राहत दिलाई है, एक ऐसा संत जेल में है, तो आप सरकार से क्या प्रार्थना करना चाहेंगी?
सर मेरा सरकार से यही निवेदन है कि जिस संत रामपाल जी महाराज ने आ, मतलब लाखों लोगों को जीवन दान दिया है, उनको जल्द से जल्द रिहा करा जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सच साहेब।